Hey guys, it's Manik here and welcome back to the channel. आज के video में हम बात करने वाले हैं एक positional trading strategy के बारे में एंड हम एक बेसिक फ्रेमवर्क के बारे में बात करने वाले हैं एंड इस strategy को मैं खुद भी यूज़ करता हूँ, but don't hesitate at all. अगर आपको कुछ चीज़ें ऐड करनी है, कुछ इंडिकेटर्स ऐड करने हैं, निकालने हैं, ये सारी चीज़ें आप डेफिनेटली कर सकते हो। ये एक वंस अगेन एक बेसिक फ्रेमवर्क मैं आपको देने वाला हूँ इस video के थ्रू। आगे बढ़ने के पहले make sure to smash the like button below, also do not forget to subscribe to our channel as well. And चलिए चलते हैं मेरे लैपटॉप स्क्रीन पे ताकि हम इस strategy को इन डिटेल डिस्कस कर पाएँ। सो गाइस, ये Groww ऐप का प्लेटफॉर्म है एंड यहीं पर हम positional trading strategy के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर हमें सिंपली क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत है पहले तो हम उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं, राइट। सो सिंपली हमें क्या करना है, सिर्फ एक ही इंडिकेटर की ज़रूरत है जो है एक 50 period exponential moving average. In fact दो भी आप मूविंग एवरेजेस को लोड कर सकते हो एंड मैं एग्जैक्टली वही चीज़ करने वाला हूँ। I will tell you why. आपको थोड़ी सी सेटिंग्स में बदलनी है, चेंजेस करनी है एंड जो मैं स्पेसिफिकली यूज़ करता हूँ मैं उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। सो यहाँ पर मैं फर्स्ट ऑफ ऑल तो क्या करता हूँ, टाइप को मैं सिंपल से एक्सपोनेंशियल कर लेता हूँ। इसमें कुछ बहुत ज़्यादा फर्क नहीं आता है बट स्टिल मुझे पसंद आता है एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, इसलिए मैं ई एम ए ही यूज़ करता हूँ। फील्ड के बारे में अगर मैं बात करूँ तो इसको मैं हाई कर दूंगा, right, and that is all. Second, अगर आप देखोगे moving average is also the 50 period moving average, इसको भी मैं एक सिमिलर चीज़ ही करने वाला हूँ, यानी फील्ड में यहाँ पर सिर्फ, सिर्फ डिफरेंस ये होगा कि हम लो यूज करने वाले हैं, टाइप में हम एक्सपोनेंशियल अगेन कर देंगे। सो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलता है, एक बैंड देखने को मिलता है। सो जनरली जब भी हम मूविंग एवरेजेस यूज करते हैं, because हमें एक सिंगल लाइन देखने को मिलता है, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, because बहुत बार क्या होता है, let's say कि अगर यही एक सिंगल मूविंग एवरेज होता जो मैं यूज कर रहा होता, बहुत बार क्या होगा कि प्राइस में भी इसके थोड़े से नीचे आ जाएगी एंड फिर से बाउंस बैक करेगी। सो, वो एक सिंगल लाइन हमें देखने को मिलता है, इसलिए थोड़ा सा हमें कंफ्यूजन हो सकता है एंड that is why मुझे ये बैंड पसंद है। तो एटलीस्ट मुझे ये एक जोन देखने को मिल जाता है, ना कि एक सिंगल लाइन, राइट। सो यही एक चीज़ है जो मैं सॉर्ट करने की कोशिश करता हूँ and that is why I use the zone and not a single moving average. ऐसे कुछ मैजिकल नहीं है जोन में, राइट। यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, positional trading strategy के लिए हम वन आवर का चार्ट यूज करने वाले हैं। बिल्कुल भी हमें डेली चार्ट्स की ज़रूरत नहीं है या वीकली चार्ट्स की भी ज़रूरत नहीं है। डेली चार्ट्स की इनफैक्ट हमें ज़रूरत होती है, जो मैं बताना भूल गया। डेली चार्ट पे हम चले जाते हैं एंड फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या देखना है कि 50 पीरियड मूविंग एवरेज का स्लोप किस साइड पे है। अभी स्लोप का मतलब क्या होता है, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि डाउनवर्ड्स स्लोपिंग है, यानी 50 पीरियड का जो मूविंग एवरेज है, ये दोनों जो बैंड है बेसिकली वो आपको डाउनवर्ड्स डायरेक्शन में देखने को मिल रहा है। सो यहाँ पर जो भी ट्रेड्स हम लेने की कोशिश करेंगे, चाहे वो आवरली चार्ट पे हो, 30 मिनट्स के चार्ट पे हो या जो भी टाइम फ्रेम आप चूज करो, यहाँ पर हम टेक्निकली थोड़े से बेरिश होने चाहिए, because जो ओवरऑल ट्रेंड है आपको मूविंग एवरेज क्या बता रहा है कि एक बेरिश ट्रेंड चल रहा है मार्केट में, राइट। सो इंडेक्स जो आप देख रहे हो यहाँ पर बैंक निफ्टी देख रहे हो, उसमें एक बेरिश ट्रेंड चल रही है।
सेम एज अगर आप करंट सिनेरियो की बात करो तो थोड़ा सा डाउनवर्ड्स स्लोपिंग ही है, बिल्कुल भी आपको कोई बुलिश साइंस नहीं देखने को मिल रहे हैं जब भी आप बैंक निफ्टी के डेली चार्ट की बात करो। सो, यहाँ पर मेरा बिकॉज trading टाइम फ्रेम मैं आवरली चार्ट्स यूज कर रहा हूँ, दैट इज वाई मैंने डेली चार्ट्स को अपना हायर टाइम फ्रेम चूज किया हुआ है। एंड बिकॉज ये positional trading strategy है, दैट इज वाई हम hourly charts and daily charts का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आपको एक छोटे टाइम फ्रेम में ट्रेड करना है, लेट्स से हाइपोथेटिकली मैं अगर फाइव मिनट्स में ट्रेड कर रहा हूँ इस सिमिलर strategy को, तो मेरा जो हायर टाइम फ्रेम है वो डेली चार्ट्स नहीं रहेगा, मे बी वो आवरली चार्ट्स हो जाएगा, राइट। सो ऐसे हम यूज कर सकते हैं हायर टाइम फ्रेम को एंड trading टाइम फ्रेम को। वंस अगेन आपको ये भी देखने की प्राइस क्या 50 पीरियड मूविंग एवरेज के नीचे कंफर्टेबली ट्रेड कर रही है या नहीं। सो, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है yes that is also true, यानी 50 पीरियड मूविंग एवरेज के बैंड के नीचे ही प्राइस ट्रेड कर रही है। सो, ये तो हमने दो चीजें देख ली। फर्स्टली क्या देखा कि हमने स्लोप देखा मूविंग एवरेज का, यहाँ पर आपको डाउनवर्ड्स देखने को मिल रहा है। सेकेंडली प्राइस इजीली कंफर्टेबली नीचे ट्रेड कर रही है या नहीं मूविंग एवरेज के बैंड के। एक और लास्ट चीज आपको देखनी है कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस रिसेंटली या बहुत ही आजू बाजू कौन से support as well as resistance आपको देखने का मिल रहे हैं। एंड डेली चार्ट्स में वो मे बी आपको देखने की जरूरत नहीं है बिकॉज काफी दूर हो जाएगा, आप आवरली चार्ट्स पे भी उसको जरूर देख सकते हो। Let's go on the hourly chart जो हमारा एक्चुअल trading टाइम फ्रेम है। एंड यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, जो हमारा अगेन सेम चीज आपको देखने को मिल रहा है, ट्रेंड के दिशा में ही मूविंग एवरेज का स्लोप है। यानी डेली चार्ट्स में हमें देखने को मिला कि ट्रेंड वाज बेरिश बिकॉज 50 पीरियड का मूविंग एवरेज वाज बेरिश, ये जो बैंड है that is bearish, right. So let's say कि अगर मैं थोड़ा सा पीछे जाता हूँ एंड मुझे कंफर्मेशन यहाँ पर क्या देखने को मिलता है कि यहाँ पर price has definitely come below the 50 period moving average, hourly charts पे भी as well as daily charts पे भी। सो यहाँ पर एक्सट्रीमली रिसेंट अगर आप सपोर्ट की बात करो, अगर मैं इस पॉइंट पे होता, राइट, लेट्स से कि मैं इस पॉइंट पे ट्रेड कर रहा हूँ एंड मैं चार्ट्स को देख रहा हूँ। सो यहाँ पर एक्सट्रीमली रिसेंट सपोर्ट आपको कहाँ पर देखने को मिल रहा है, अगर आप थोड़ा सा जूम आउट करोगे एंड वापस से मैं थोड़ा सा अगर पीछे चले जाऊं, आपको ये सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है, बहुत अच्छा सपोर्ट लेवल, राइट। एंड यहाँ से मार्केट ने बाउंस करने की भी कोशिश की है। मैं सिंपली क्या करूंगा, मैं यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन को मार्क कर लूंगा, एक काइंड ऑफ सपोर्ट जोन बना लूंगा। सो ये आपको एक सपोर्ट जोन देखने को मिल रहा है, राइट। सो मार्केट ने यहाँ पर बहुत कंसोलिडेशन किया था, इसको ब्रेकआउट किया था एंड फिर से एक रीटेस्ट करके ऊपर जाने की कोशिश की मार्केट ने। सो ये काफी अच्छा सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा है जो मार्केट ने यहाँ पर हमें दिया है। सो यहाँ पर मेरा थॉट प्रोसेस क्या चल रहा है एज अ ट्रेडर, एंड जब मैं इस पर्टिकुलर strategy की बात करूँ, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैंने देखा कि डेली चार्ट्स पे ट्रेंड इज बेरिश, यानी हो सकता है कि ओवरऑल जो कमिंग वीक्स है, कमिंग मंथ्स है, वो बेरिश साइड पे हो सकते हैं because the daily charts were suggesting some bearishness on 50 period band, right. ये तो चीज हो गई। सेकेंडली आवरली चार्ट्स पे भी अगर मैं देख रहा हूं तो इस कैंडल के बाद 50 पीरियड का स्लोप भी नीचे है, प्राइस भी 50 पीरियड के स्लोप के नीचे है एंड ये जो सपोर्ट लेवल है वो फिलहाल के लिए होल्ड ऑन कर रहा है। सो अगर ऐसे कुछ होता है कि ये सपोर्ट लेवल ब्रेक डाउन हो जाता है क्या ऐसे हो सकता है कि may be market next support की तरफ बढ़ते जाए, which is maybe this line, right. So हो सकता है 34,000 या 34,500 के आसपास मे बी मार्केट आ सकता है, बिकॉज नेक्स्ट सपोर्ट तो मुझे यहाँ पर ही देखने का मिल रहा है। So that is definitely a possibility, right. So ये बेसिकली एक ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन strategy है जो आपको मल्टीपल फैक्टर्स थोड़े से देख के, सपोर्ट रेजिस्टेंस देख के, ओवरऑल ट्रेंड को देख के यूज करनी है। सो यहाँ पर जैसे ही मुझे देखने को मिलता है कि चलो इस कैंडल पे मुझे ब्रेकडाउन देखने को मिला, राइट। सो यहाँ पर क्या हो सकता है, मेरा जो इनिशियल स्टॉप लॉस हो सकता है, because keep in mind stop loss होना बहुत ही ज़रूरी है। मैं पर्सनली क्या करता हूँ, ये एक जो पिवट पॉइंट बना है, यहाँ पर आपको एक देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर ऊपर गया मार्केट, यहाँ पर एक सप्लाई आ गया एंड वापस से नीचे आ गया। सो अगर ऐसे कुछ होता है कि ये पिवट पॉइंट फिर से मार्केट टेक आउट कर लेता है, मे बी मेरा व्यू रॉन्ग हो जाएगा and maybe I will try to exit the position. So ये मेरा स्टॉप लॉस डिफाइन हो गया एंड मैं टारगेट्स को ट्रेलिंग स्टॉप लॉस से जैसे यूज कर सकता हूँ, यानी जो भी आपका मेथड है आप डेफिनेटली यूज कर सकते हो। बिकॉज मैं options में trading करता हूँ तो कभी कभार क्या होता है कि अगर साइडवेज भी चले जाता है मार्केट, सो ऑप्शन सेलिंग के थ्रू अगर मैं लेट्स से कि 35,500 का मैं कॉल ऑप्शन यहाँ पर सेल कर रहा हूँ इन दी एंटिसिपेशन कि मुझे लग रहा है कि ये pivot point at least this week के लिए नहीं आने वाला है। होपफुली आपको यहाँ पर कॉम्प्लिकेटेड ये चीज़ नहीं लग रही होगी। वेरी सिंपली मैं आपको फिर से रिपीट कर देता हूँ। लेट्स से कि यहाँ पर एक सपोर्ट मुझे देखने को मिल रहा है, ओवरऑल ट्रेंड मैंने डेली चार्ट्स पे, आवरली चार्ट्स पे देखा कि बेरिश है। यहाँ पर जैसे ही ब्रेकडाउन हुआ मुझे लग रहा है कि चलो ये जो रिसेंट सप्लाई आया था यहाँ से 35,500 के लेवल से, ये लेवल फिर से इस वीक के लिए एटलीस्ट विजिट नहीं होने वाला है। So as an option seller मैं क्या कर सकता हूँ, इसी पॉइंट का यानी 35,500 का मैं कॉल ऑप्शन सेल कर सकता हूँ इन दी एंटिसिपेशन कि ये लेवल नहीं आने वाला है according to my view and this strategy, right. So आगे जाके देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या। थोड़ा सा मार्केट में अपमूव भी आया एंड कंसोलिडेशन भी आया, बट क्या हमने इस पिवट पॉइंट को ब्रेक कर दिया 35,500 का? Definitely not, right. So फिर से एक आपको गैप डाउन देखने को मिला and market is currently trading just around this level. So अगर ऐसे कुछ होता है कि जो वीकली एक्सपायरी है वहां तक अगर ये लेवल ब्रीच नहीं होता है 35,500 का, तो जो सारा मैंने प्रीमियम सेल किया हुआ था वो सारा मुझे मिल जाएगा एंड वो सारा मेरा प्रॉफिट हो जाएगा। सेम चीज़ हम बहुत तरीकों से यूज़ कर सकते हैं, हम फ्यूचर्स में भी ट्रेड कर सकते हैं, बट मैं पर्सनली ऑप्शन ट्रेडर हूँ, मैं फ्यूचर्स में बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करता हूँ। That is why I prefer this way. So ये वंस अगेन आपको देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको एक फिर से एक नया ब्रेकडाउन देखने को मिला, राइट। सो इस पॉइंट पे जैसे ही यहाँ पर आपको एक रिकवरी देखने को मिली, न्यू फ्रेश सपोर्ट क्या हो जाएगा, जस्ट अराउंड दिस लेवल हो जाएगा। ये जो वेरी रिसेंट सपोर्ट आपको देखने को मिला, राइट। सो इसको मैं थोड़ा सा नीचे लेके आ जाऊंगा एंड इसी को भी मैं एक ये जो जोन नया बन जाएगा मेरा रिसेंट सपोर्ट वाला। सो अगर ये फिर से ब्रेकडाउन होता है, वेरी हाई प्रोबेबिलिटी होगा कि फिर से एक डाउन मूव कंटिन्यू हो, बिकॉज डेली चार्ट्स में तो कुछ चेंज नहीं हुआ है, आवरली चार्ट में भी कुछ चेंज नहीं हुआ है, trend is still bearish.
आगे जाके आप देखोगे गैप डाउन से ही ये जो सपोर्ट लेवल है वो ब्रेक डाउन हो चुका था एंड अगर आपको देखोगे तो आपको फिर से follow through on the down side देखने को मिला। सो, अगर ऐसे कुछ होता है अभी कि फिर से थोड़ा सा रिट्रेसमेंट आता है एंड ये जो नया सपोर्ट लेवल बनाया हुआ है मार्केट ने, ये एक पिवट पॉइंट बन जाएगा। सो, अगर फिर से ऊपर जाके मार्केट नीचे आने की कोशिश करता है एंड इसको ब्रेक डाउन कर लेता है, वेरी हाई पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि फिर से मार्केट यानी बैंक निफ्टी नीचे जाने की कोशिश करे। सो होपफुली ये बिल्कुल भी आपको कॉम्प्लिकेटेड नहीं लगा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट्स है आप कमेंट्स सेक्शन में जरूर पूछ सकते हो। लेट्स टेक अनदर एग्जाम्पल, एक बुलिश एग्जाम्पल ले लेंगे ताकि आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन ही ना हो इस सिनेरियो में। लेट्स से कि मे बी आपको लग रहा है कि चलो डेली टाइम फ्रेम आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है एंड आप सिर्फ आवरली चार्ट्स पे फोकस करना चाहते हो, which is also the thing that you can do. यानी आप सिंपली क्या कर सकते हो, आप डेली चार्ट्स को यानी लॉन्गर टर्म टाइम फ्रेम को कंप्लीटली इग्नोर कर सकते हो अगर आपको चाहिए कि आप सिर्फ आवरली चार्ट्स पे ही फोकस करो एंड यहाँ पर ही आपको ट्रेंड देखने को मिलता है, ब्रेकआउट्स देखने को मिलते हैं, आप वैसे भी चीजें कर सकते हो। सो, यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, 50 पीरियड का जो स्लोप है that is kind of on the upside, bearish trend तो आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिल रहा है। सो आप ब्रेकआउट्स का देखोगे ना कि ब्रेकडाउन्स का। यहाँ पर आपको क्लियरली एक हेड एंड शोल्डर देखने को मिल रहा है, reversal, right. So inverse head and shoulder आपको देखने को मिल रहा है, this is a left shoulder. यहाँ पर आपको बहुत अच्छा एक बड़ा हेड देखने को मिल रहा है and this is a right shoulder. So जैसे ही इस लेवल का ब्रेकआउट होता है, लेट्स से कि यहाँ पर मुझे ब्रेकआउट देखने को मिला 35,000 के ऊपर इजीली आपको क्लोज देखने को मिल रहा है, एक आवरली क्लोज देखने को मिल रहा है। सो मेरा एंटिसिपेशन क्या होगा कि ये जो पिवट पॉइंट है यहाँ से मार्केट ने बाइंग प्रेशर लिया एंड फिर से ऊपर जाने की कोशिश किया, तो ये लेवल में भी नहीं आएगा एंड ये मेरा इनिशियल स्टॉप लॉस हो सकता है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के पहले। आगे जाके अगर आप देखोगे बहुत अच्छे से आपको अप मूव देखने को मिला एंड काइंड ऑफ ये वोलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन भी काफी हो गई थी। आपको देखने को मिल रहा था कि हायर लोज बनते जा रहे हैं, सिमिलर हाइज बनते जा रहे हैं एंड जैसे ही ब्रेकआउट हुआ आपको मैसिव एक अप मूव देखने को मिला, right. So almost thousand points का तो आपको यहीं पर अप मूव देखने को मिल गया 35,000 के लेवल से लेके 36,000 का एंड उसके बाद जाके आपको थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला। सो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी इक्वली इंपॉर्टेंट है एंड अगर आपने ऑप्शंस सेल किए होते तो डेफिनेटली बहुत ज्यादा वैल्यू इरोड हो गई होती उस ऑप्शन की। आप ऑप्शन बाइंग पे भी फोकस कर सकते हो। अगर आपको ऑप्शन बाय करना है आप may be call option buy कर सकते हो या बुल कॉल स्प्रेड कर सकते हो। बहुत सारी strategies हो सकते हैं आपके बुलिश व्यू को सपोर्ट करने के लिए। Let's take one more example ताकि ये strategy एब्सोल्युटली क्लियर हो जाए and let's just once again assume कि आप सिर्फ आवरली चार्ट पे फोकस कर रहे हो बिकॉज डेली चार्ट पे स्विच करना पड़ेगा एंड फिर से आवरली चार्ट पे आना पड़ेगा। So for the sake of simplicity let's just assume कि हम सिर्फ आवरली चार्ट पे ही फोकस कर रहे हैं। एक और बात मैं आपको बताना चाहूंगा, डेली चार्ट्स पे हम इसलिए ही फोकस करते हैं ताकि हमारा प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट बढ़ पाए। बट अगर आपको ऐसे चाहिए कि आपको माइनर ट्रेंड्स भी कैप्चर करने हैं, आप सिंपली जैसे मैंने आपको बताया आवरली चार्ट्स पे भी फोकस कर सकते हो। यानी ट्रेंड भी आपको यहीं पर देखना है, ब्रेकआउट एंड ब्रेकडाउन भी आपको यहीं पर देखना है, no problem at all, right. So let's just assume कि हम डेली चार्ट्स पे नहीं देख रहे हैं, आवरली चार्ट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल गए। मैं सिंपली क्या करूंगा, एक कंसोलिडेशन जो आपको क्लियर यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ये एक जोन आपको देखने को मिल रहा है। एंड बिकॉज हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि 50 EMA का जो बैंड है वो डाउन साइड पे स्लोप कर रहा है, तो trend on the hourly charts is bearish. So मैं यहाँ पर सिर्फ ब्रेकडाउन का वेट करूंगा एंड यहाँ पर आपको ऑलरेडी एक सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है। सो जैसे ही ये level which is just around 35,500 से लेकर 600 का लेवल, अगर ये ब्रेकडाउन होता है तो मैं मे बी ट्रेड लेने की कोशिश कर सकता हूँ। आगे जाके अगर आप देखोगे तो आपको क्लियरली यहाँ पर ब्रेकडाउन देखने को मिल गया, राइट। सो इस strategy के हिसाब से हमने क्या-क्या चीजें डिस्कस की थी। मे बी मैं कॉल ऑप्शन सेल कर सकता हूँ, पुट ऑप्शन बाय कर सकता हूँ, फ्यूचर्स में सेल कर सकता हूँ, बहुत सारी चीजें हो सकती है, बहुत सारे हम इंस्ट्रूमेंट्स को यूज कर सकते हैं। सो लेट्स से कि यहाँ पर ब्रेकडाउन हुआ, मेरा जो सेटअप है वो ट्रिगर हो गया, मेरा जो इनिशियल स्टॉप लॉस है वो ये पीवट पॉइंट होगा बिकॉज यहाँ से मार्केट ने रिवर्सल लिया हुआ था। सो 36,300 के आसपास मेरा आप बोल सकते हो इनिशियल स्टॉप लॉस होगा, या अगर मैं options में ट्रेड कर रहा हूँ तो मे बी इस लेवल का मैं कॉल ऑप्शन सेल कर दूंगा, right. So hopefully once again बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं है यहाँ पर। आगे जाके लेट्स सी कि एग्जैक्टली हुआ क्या, थोड़ा सा मार्केट ऊपर जरूर आया बट क्या हमारा स्टॉप लॉस टेक आउट हो गया है? Not yet, right. So let's continue with the trade. आगे जाके अगर आप देखोगे तो मैसिव एक डाउन मूव आ गया एंड आपका जो रिस्क रिवॉर्ड है वो डेफिनेटली फेवरेबल यहाँ पर हो गया होगा। लेट्स सी कि आपने इस ब्रेकडाउन पे ट्रेड लिया 35,500 या 400 के आसपास, आपका जो स्टॉप लॉस था वो 36,300 था। सो ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो कि 900 पॉइंट्स के आसपास स्टॉप लॉस हो गया, राइट, 800 टू 900 पॉइंट्स हो गया। एंड यहाँ से कितना का आपको डाउन मूव देखने को मिला, 35,500 से लेके ऑलमोस्ट 34,000 आपको देखने को मिल रहा है। सो यहाँ पर हमें 1500 पॉइंट्स का डाउन मूव देखने को मिल गया, जो काफी अच्छा रिस्क रिवॉर्ड है। ऑलमोस्ट यहाँ पर आपको वन इज टू टू का रिस्क रिवॉर्ड देखने को मिल गया। ऑलमोस्ट आपने 800 पॉइंट्स रिस्क किया एंड 1500 1600 पॉइंट्स का आपको डाउन मूव यहाँ पर देखने को मिल गया, right. So trailing stop loss once again आप यूज कर सकते हो। इनफैक्ट आगे जाके अगर आप देखोगे तो और भी नीचे आपको देखने को मिल रहा है कि डाउन मूव हमें देखने को मिला है, राइट। सो ऐसे ट्रेड्स आपको कभी कभार मिल सकते हैं जो लॉन्ग लास्टिंग आपको ट्रेंड देखने को मिल सकता है ऑन दी अपसाइड और ऑन दी डाउन साइड। जितना ज्यादा आप ट्रेंड के साथ रहोगे उतना ज्यादा आपको ट्रेंडिंग मूव्स में फायदा होगा। एंड यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि कैसे हमें ऑलरेडी इंडिकेशन मिल गया था कि एक डाउन मूव आ सकता है, ब्रेकडाउन हुआ, हमारा सेटअप ट्रिगर हुआ एंड आपको बहुत अच्छे से एक डाउन मूव भी देखने को मिला। होपफुली आपको ये strategy पसंद आई होगी एंड ये एक बेसिक फ्रेमवर्क तो मैंने आपको जरूर दे दिया है। वंस अगेन आप इस पे बिल्डअप खुद कर सकते हो। अगर आपको कुछ चीज़ें ऐड करनी है, कुछ चीज़ें निकालनी है, कुछ इंडिकेटर्स ऐड करने हैं, आप डेफिनेटली वो चीज़ भी कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, don't forget to smash the like button once again if you have not already, and also do not forget to subscribe to our channel as well. मैं आपको मिलता हूं अगले वीडियो में। Bye bye.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Please read the risk disclosure documents carefully before investing in equity shares, derivatives, mutual fund, and or other instruments traded on the stock exchanges.